पंजाब को देखो उन्होंने लास्ट मैच हारा, उसके बाद उन्होंने ये मैच में काफी अच्छी बैटिंग की है।
हाँ।
और इसका एक ही कारण मैं समझता हूं कि लिविंगस्टोन जो पहले दो मैचेस में इतना अच्छा प्रदर्शन नहीं कर पाए, आज उन्होंने उनका प्रदर्शन, जैसे वो जाने जाते हैं, बिग हिटर है।
हाँ, बिल्कुल, बिल्कुल सर।
इंग्लैंड में सारे ऑल ओवर द वर्ल्ड ये साठ बॉल, हाँ।
साठ देखिए हमने ये बत्तीस गेंद पे पांच चौके पांच छक्के, यानी पचास पचास रन तो वैसे ही बना दिए, बना दिए, चौके छक्कों से बना दिए।
हाँ। हाँ वैसे ही बना दिए। तो ये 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 थोड़ा सा वो वेट कर रहे थे पंजाब वाले कि ये किसी तरीके से क्लिक हो। इनकी इनका फॉर्म में रहना बड़ा जरूरी है अगर पंजाब ने मैचेस मैचेस जीतने हैं, क्योंकि ये जिस जगह पे बैटिंग करते हैं तो उस जगह पे एक तो अच्छा स्टार्ट दे सकते हैं। उन्होंने अच्छा स्टार्ट दिया, आ, काफी अच्छा, मेरे ख्याल दस ओवर के करीब hundred ninety hundred out run थे इनके।
बिल्कुल बिल्कुल ठीक कह रहे हैं मदन सर आप, लेकिन मैं, हाँ मयंक
हाँ हाँ तो ये ये इतना अच्छा स्टार्ट मिल गया, ये मिल गया तो फिर ऑटोमेटिकली आपके तो रन कहीं ना कहीं एक सौ अस्सी एक सौ नब्बे रन बनेंगे बनेंगे। अगर आपका अगर इनका कोलैप्स नहीं हुआ होता बीच में आके
सर हम पंजाब की पारी की पांच बड़ी बातें यहाँ जल्दी से दिखा देते हैं, दिखा रहे हैं, उसके बाद आपसे बात करते हैं क्योंकि आप थोड़ा सा निराश भी हैं और आप महेंद्र सिंह धोनी पर भी यहाँ सवाल उठा रहे हैं।
हम्म,
लेकिन पंजाब की पा, पारी की पांच बड़ी बातें एक बार फिर से हम आपको बताएं एक नंबर से। तो देखिए यहाँ आप ये पांच बड़ी बातें हमारे एक्सपर्ट मदन जी क्या सहमत होंगे। दूसरी गेंद पर पवेलियन लौट गए थे कप्तान mayank agarwal.
ये देखिए, हाँ। हाँ, mayank agarwal रहने,
मयंक पे सर हम आपसे सवाल पूछेंगे। शिखर धवन ने 33 रन की पारी खेली, लेकिन बड़ी पारी की उम्मीद उनसे लगातार की जा रही है, क्या आप मानते हैं? दूसरा हमारा सवाल और दूसरी बड़ी बात, लिविंगस्टन ने 32 गेंदों पर 60 रन, यही एक कोई अगर सेटिस्फाई कर पाया है तो यहां जितेश शर्मा, तारीफ करनी होगी जितेश की भी, 17 पे 26 रन उन्होंने बनाए, लेकिन लेकिन क्या कोई टिकेगा नहीं।
हाँ।
भानुका, शाहरुख खान, ओडियन स्मिथ सब नाकाम रहे एकदम। ये शाहरुख खान 6 रन, ओडियन स्मिथ 1 रन, रबाडा 12 रन। अब बताइए ऐसे कैसे काम चलेगा मदन सर?
नहीं देखिए, पंजाब का अगर ये सारे रन बना जाते तो ये तो दो सौ ढाई सौ रन बनाते, पर ऐसे होता है भाई जिन्होंने भी पारी खेली है पंजाब के बल्लेबाजों ने, उन्होंने तेजी से रन बनाए हैं। अगर जितेश शर्मा की बात करें, आज एक और स्टार देखने को मिला है।
हाँ रोज
<laughs> कोई ना कोई देखिए, ये आज पता क्या है साहिद कि जो ये यंगस्टर जो आ रहे हैं, they don't have fear to hit the ball.
सर, सर।
ये इन्हें अच्छी हिटिंग की है, आने वाले मैचेस में हम देखेंगे, पर आज बड़ी कॉन्फिडेंस से उन्होंने हिट मारी है।
तीन छक्के लगाए सर।
हाँ, तीन छक्के लगाए और, और जो शॉट खेली है वो उसकी जरूरत नहीं थी, क्योंकि खैर चलो यंगस्टर है, सीखेगा इसे, पर लगता है कि हाँ हाँ यंगस्टर मिल रहा है, लगता है कि ये ए, पंजाब को एक अच्छा खिलाड़ी मिला है जो कि बीच में मिडल में क्या है, क्योंकि सबसे ज्यादा मुश्किल रन होते हैं छह ओवर से लेके पंद्रह ओवर तक, सोलह ओवर तक रन बनाना, क्योंकि वो फील्डिंग जो है खुल जाती है।
हर मैच में एक यंगस्टर मिल रहा है। सर सर।
तो उससे अगर आपको एक ऐसा प्लेयर है जो बाउंड्री या क्लियर करता है तो फिर आपके लिए तो बहुत अच्छी बात है।
सर हमारा हमारा कंसर्न mayank agarwal हैं, हम बार बार आपसे पूछ रहे हैं, क्या कप्तानी कप्तानी का बोझ आ गया है सर, क्या हो रहा है?
mayank agarwal देखिए, बहुत नहीं है, थोड़ा शुरू शुरू में लूज शॉट खेल रहा है, ऐसा नहीं है, बड़ा अच्छा ब्रिलियंट प्लेयर है और इन इसकी और शिखर धवन की हमेशा जोड़ी काफी अच्छे रन बनाती है। ठीक है, अभी मेरे को लगता है कि ये रन बना लेगा, ऐसी कोई बात नहीं है। It's just a matter of time क्योंकि इसने पीछे रन बनाए हैं। कि जब के राहुल के साथ बैटिंग करता था पंजाब में था तो तब अच्छी इनकी इनकी पार्टनरशिप होती थी, ऐसी कोई बात नहीं है, बट उनकी टीम जीती है।